तो रिसेंटली मैंने कुछ कंजक्शन के बारे में आपके साथ डिस्कस किया है। इस वीडियो में हम एक और कंजक्शन को अभी डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ अभी हम बात कर रहे हैं बुध, चंद्रमा और Rahu का कंजक्शन यदि आपके लगन चार्ट में किसी भी भाव में हो तो ये कंजक्शन में आप क्या-क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, कैसे अपनी लाइफ को प्लान कर सकते हैं, इस कंजक्शन का आपके करियर पर क्या असर पड़ेगा, आपके रिलेशंस पर क्या असर पड़ेगा और आप ओवरऑल प्लानिंग आप कैसे कर सकते हो इस कंजक्शन को देखते हुए। देखिए यहाँ जो बुध हैं वो Rahu के साथ रहेंगे और चंद्रमा भी साथ में रहेंगे, तो इल्यूजन बहुत ही ज़्यादा क्रिएट हो सकता है जातक के माइंड में और वो दूसरों के माइंड में भी इल्यूजन क्रिएट करने में माहिर हो सकता है, वो झूठ इधर उधर फैलाने में माहिर हो सकता है और जातक काफ़ी ज़्यादा तर्क वितर्क करने वाला होगा, काफ़ी क्लेवर होगा, समझदारी बहुत ज़्यादा दिखाएगा, अपने आप को बहुत ज़्यादा स्मार्ट दिखाएगा, एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी दिखाएगा, उसको बहुत सारा नॉलेज हो सकता है इधर उधर का, उसको इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने या चीज़ों को याद रखने या चीज़ों को इधर उधर करने या मैनेजमेंट करने में कोई भी कठिनाई नहीं होगी। ये कंजक्शन आपको बहुत ही एक्स्ट्रा क्लेवर बनाता है और ये कंजक्शन में आप कुछ ना कुछ लिखने की, पढ़ने की क्षमता भी अच्छी रखते हैं, क्योंकि चंद्रमा है वो बुध के साथ मिलके काम करता है और चंद्रमा और बुध जब भी मिल जाते हैं तो हमारी जो इमेजिनेशन है वो हमारी एक्चुअल इंटेलिजेंस के साथ जुड़ जाती है। इस वजह से हो सकता है आप बुध से रिलेटेड कार्य क्षेत्र में बहुत ज़्यादा अच्छे हो सकते हैं। यहाँ बुध जितना ज़्यादा Rahu के क्लोज होगा और Rahu जितना अच्छी स्थिति में होगा उतना ही आपको फायदा होगा। ये कंजक्शन में आप बहुत ही ज़्यादा अच्छे एक बिजनेसमैन हो सकते हैं। साथ ही बुध से रिलेटेड कोई भी प्रोफेशन, जैसे कि आप फाइनेंस का फील्ड हो, चाहे टीचिंग से रिलेटेड फील्ड हो या आध्यात्मिक फील्ड भी इवन हो सकता है। ये कंजक्शन वाले जातक वास्तव में बहुत ही ज़्यादा लॉजिक के बेस पे बोलने वाले और अपने आप को काफ़ी स्मार्ट दिखाने वाले हो सकते हैं किसी भी मामले में। तो वास्तव में अगर ये झूठ भी बोल देंगे तो इनका किसी को समझ में नहीं आएगा कि झूठ बोला है या सही बोला है। और ये अपनी वाणी का प्रभाव बहुत अच्छा छोड़ते हैं दूसरों पे, अपनी क्रिएटिव स्किल्स का प्रभाव बहुत अच्छा छोड़ते हैं। अब डिपेंड करता है कि ये कंजक्शन आपके कौन से भाव में है। जिस भाव में भी आपके ये कंजक्शन बन रहा हो उस भाव को एक्सप्लोर करने में आपको हमेशा मदद मिलेगी, उस भाव से संबंधित कुछ क्रिएटिव करने में आपको मदद मिलेगी और नया नया कुछ ना कुछ आप आइडियाज़ वहाँ से हमेशा निकालते रहेंगे। तो ये कंजक्शन में आपकी पॉपुलैरिटी बहुत ज़्यादा अच्छी हो सकती है, आप बिजनेस में बहुत अच्छा कर सकते हो, स्पेशली आप रणनीति बनाने में काफ़ी माहिर हो सकते हो। ये कंजक्शन डायरेक्टली आपकी जो मेंटल क्षमता है उसके ऊपर भी असर डालेगा। बट यहाँ चंद्रमा साथ है, चंद्रमा साथ होने की वजह से कभी-कभी आपको थोड़ा इश्यू इस बात के लिए भी आएगा कि आप मेंटली उतना स्ट्रोंग नहीं पाएंगे अपने आप को या मेंटली स्टेबल नहीं पाएंगे, पर आपका जो मन है इधर-उधर हमेशा घूमता फिरता रहेगा, कभी भी माइंड से आप स्टेबल नहीं रहने वाले हो।
तो आपको ज़्यादातर उन कामों में भी काफ़ी फ़ायदा होगा जिसमें आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ मिलते हो, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ अपने आइडियाज़ को शेयर करते हो। अब यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा क्या चंद्रमा बुध और Rahu के मध्य स्थित है, या हो सकता है बुध चंद्रमा और Rahu के मध्य स्थित हों। तो ऐसे में जो जो भी प्लेनेट मध्य में स्थित होगा उसका प्रभाव दोनों ग्रहों के साथ मिलकर काम करेगा। तो जैसे हो सकता है चंद्रमा अगर बुध और Rahu के मध्य स्थित है तो ऐसे में आप अपने आइडियाज़ को दूसरे तरीके से किसी भी अदर प्रकार से आप बोलने में, बताने में या लिखने में माहिर हो सकते हैं। तो आप इस वजह से बातें घुमाने में बहुत ही माहिर होंगे। आपने किसी को कोई बात बोली, आप उसी बात को दूसरे ढंग से दूसरे व्यक्ति को भी बोल सकते हैं, लेकिन क्या वास्तव में वो उस वे में सामने वाले को समझ आएगी, ऐसा होगा या नहीं होगा, वो सामने वाले के टैलेंट पे डिपेंड है। बट आप बहुत एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्मार्ट हो सकते हो। तो ये कंजक्शन आपको बहुत अधिक मदद कर सकता है। अब अगर इन तीनों ही ग्रहों की क्वालिटीज़ को आपने अच्छे से उपयोग में ले लिया तो ये कंजक्शन आपको इवन हायर एजुकेशन में बहुत मदद करेगा और आपको फाइनेंस में बहुत अच्छे से मदद करेगा। ये कंजक्शन हो तो जातक थोड़ा स्पेकुलेटिव भी हो जाता है कभी-कभी, और वो माइंड से बहुत ऑब्सेस्ड होगा हमेशा कुछ ना कुछ नया करने के लिए, हमेशा कुछ ना कुछ क्रिएटिव करने के लिए। तो ये कंजक्शन नॉर्मली अगर देखा जाए तो बहुत अच्छा प्रभाव आपके ऊपर डालता है, आपकी ओवरऑल लाइफ पर डालता है, आपके स्पीच और कम्युनिकेशन पर डालता है। क्योंकि देखिए जो Mercury है वो वाणी को दर्शाते हैं और वाणी को दर्शाने की वजह से जो Rahu की एनर्जी है वो बुध के साथ यहाँ जुड़ जाती है और स्पीच बहुत ही कमाल की हो जाती है जातक की। यानी ऐसा जातक जब भी बोलेगा उसको हर कोई सुनना पसंद करेगा, या उसकी बातों में इस प्रकार की स्पष्टता होगी या उसके इतनी अच्छी क्लैरिटी होगी कि सबको उनकी बातें पसंद आएंगी। ये एक बहुत ही अच्छी स्किल है इस कंजक्शन ने जो आपको दी है। तो ये कुछ प्रभाव हो सकते हैं जब भी ये कंजक्शन आपके चार्ट में किसी भी भाव में बन रहा हो।